शनि के साढ़े साती जो होती है, वो ईश्वरी ऑडिट होता है। शनि को पराशर ऋषि ने कहा है भृत्य। भृत का अर्थ होता है सेवक। तो शनि जो है वो लॉर्ड ऑफ लेबर होता है। तो शनि का जब न्याय चलता है तो वो बहुत माइक्रो लेवल पे चलता है। और अभी शनि वक्री हुआ है, तो जो वक्री शनि है वो और माइक्रो हो जाता है, क्रूरे वक्री अति क्रूरा। तो दोनों के कर्मों का जो ऑडिट हुआ, वो ऑडिट की रिपोर्ट ये परिणाम है। और शनि को जो सबसे ज़्यादा नापसंद है वो है उसके साढ़े साती के दौरान झूठ बोलना। अब जैसे Rahul Gandhi ने बोला कि चौकीदार चोर है, तो इसकी क्षमा तो उच्चतम न्यायालय में तो हो सकती है, लेकिन जो ग्रहों के न्यायाधीश हैं वहाँ इसकी क्षमा नहीं हुई, ऐसा परिणाम देख के लग रहा है। दूसरी चीज़ ये है कि जो सेवा से जुड़े हुए लोग हैं, यानी अब अगर आप ये गौर करें कि Narendra Modi ने जब अपने को बोला, वो बोला प्रधान सेवक, यानी वहाँ सेवक है। तो शनि के ये अनुरूप बात है कि आप ज़मीन पे ही हैं, आप बात, आपकी बात से लग नहीं रहा है कि आपके अंदर कोई अहंकार है या राजा की तरह, तो सेवक बन के आपने काम किया। दूसरी चीज़ ये है कि व्यक्तिगत रूप से जो Narendra Modi जी का और शिव का एक संबंध है, शिव उपासना किसी से उनकी छुपी नहीं है, अभी केदारनाथ भी गए थे, तो शनि ही शिव है। तो कई तरीके के आध्यात्मिक उनका श्रम, शनि को लेबर पसंद है, तो कोई अवकाश भी नहीं लिया है। तो कठोर परिश्रम और तप के साथ जो कर्म किया गया और नीचे तबके के लिए जो सोचा जा रहा है, शौचालय हो चाहे घर हो, तो ये शनि के यहाँ ये पास हो गई बात, उनकी रिपोर्ट में मोहर लगा दी है शनि ने। शनि को आप बहुत ही अच्छे प्लेनेट हैं, ये बहुत ईमानदार हैं, ये बहुत आराम से समझ सकते हैं कि आप ढोंग क्या कर रहे हो और क्या सात्विक। पूजा की आड़ में आपको कोई गलत काम करने की छूट नहीं देते हैं। ऐसा नहीं है कि प्रधानमंत्री जी केदारनाथ जाते हैं तो इसलिए सब सफल मामला, ये तो एक एडिशनल है उनका एक, लेकिन कर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो कर्म देखकर और रिपोर्ट देखकर ऐसा लगता है कि आरोप चाहे जितने लगे, लेकिन जो अंदर की जो शुचिता है प्रधानमंत्री जी की, वो मेंटेन है। उनको कोई लोभ नहीं है, वो अपने लिए कोई काम नहीं कर रहे हैं, एक सेवक की भांति कार्य कर रहे हैं। इसी से शनि प्रसन्न हुआ।